Hi guys, welcome back in our channel, myself Manjeet Yadav. और आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ Concrete technology में testing of cement. Testing of cement तो जितने भी टाइप के टेस्टिंग करते हैं आज हम उसका डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला टेस्टिंग है fineness test. Fineness test, fine माने होता है महीन और फाइनेस का मतलब होता है महीनता परीक्षण। फाइनेस टेस्ट का हिंदी क्या होता है? महीनता परीक्षण। सीमेंट जितना ज़्यादा महीन होगा उतना ही अच्छा माना जाता है, जितना ज़्यादा फाइन होगा उतना ही अच्छा माना जाता है। क्यों? क्योंकि जब ज़्यादा महीन होगा तो उसके जो पार्टिकल्स होते हैं ज़्यादा महीन होने के वजह से उसकी सरफेस एरिया बढ़ जाता है। जब सीमेंट के पार्टिकल्स की सरफेस एरिया बढ़ जाएगा, यानी टोटल अमाउंट देखा जाए सीमेंट का, तो ज़्यादा महीन होने की वजह से उसका सरफेस एरिया बढ़ जाएगा और सरफेस एरिया बढ़ने से उसकी वर्कबिलिटी बढ़ जाती है। पहली बात। दूसरी बात यह है कि इसकी बाइंडिंग प्रॉपर्टीज बढ़ जाती है। जो बांधने की क्षमता होती है इसकी, जो बाइंडिंग प्रॉपर्टीज सीमेंट की होती है वो बढ़ जाती है और इससे सीमेंट की खपत कम होता है। क्यों? क्योंकि इसका सरफेस एरिया बढ़ जाता है। जब सरफेस एरिया बढ़ जाता है तो इसकी वजह से सीमेंट की खपत कम होती है। कम सीमेंट ही एरिया बढ़ जाने की वजह से ज़्यादा से ज़्यादा एग्रीगेट को क्या करता है, ये बाइंडिंग उसे बांध लेता है अपने पास में, ठीक है, और इसकी वर्कबिलिटी भी बढ़ जाता है। एक फ़ायदा इससे और है ज़्यादा महीन होने से कि सीमेंट में एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन कम हो जाता है। तो इसलिए हम चाहते हैं कि सीमेंट जितना ज़्यादा महीन होगा उतना ही अच्छा होता है। इसके लिए दो टेस्टिंग करते हैं फाइननेस निकालने के लिए, इसकी दो टेस्टिंग करते हैं। एक होता है सीव टेस्ट और दूसरा होता है सरफेस एरिया टेस्ट। तो सबसे पहले हम सीव टेस्ट की बात करेंगे। सीव टेस्ट, चालनी परीक्षण।
सीव टेस्ट। इसके लिए देखिए 90 माइक्रोन की चलनी लेते हैं, 90 माइक्रोन की सीव लेते हैं, यानी साइज आप सीव अगर आपसे पूछा, देखिए यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, जितने भी मैं पॉइंट बताऊंगा बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। सीव टेस्ट करने के लिए जो सीव का साइज होता है, साइज ऑफ सीव 90 माइक्रोन की यूज किया जाता है, या इसे कह सक-, सकते हैं 9 नंबर की चालनी यूज करते हैं, 9 नंबर का सीव यूज करते हैं, ठीक है। 9 नंबर को ही बोलते हैं 90 माइक्रोन की सीव। तो सीव टेस्ट से फाइननेस निकालने के लिए 90 माइक्रोन की सीव यूज किया जाता है, पहली बात ये हो गई। दूसरी बात क्या है, यहाँ पर जो सीमेंट का सैंपल लेते हैं वो 100 ग्राम सीमेंट ले लेते हैं। सीमेंट कितना लेंगे, 100 ग्राम। सीव टेस्ट करने के लिए सीमेंट कितना लेते हैं, 100 ग्राम लेते हैं, ठीक है। और इस 100 ग्राम सीमेंट को 90 माइक्रोन की सीव से 15 मिनट तक छानते हैं, 15 मिनट तक, ठीक है। टाइमिंग कितना होता है, टाइमिंग लगता है 15 मिनट का, 15 मिनट का। कई बार क्वेश्चन में पूछ लेता है कि कितने देर तक उसको चालते हैं, तो 15 मिनट तक, ठीक है। अगर हम 90 माइक्रोन के चालनी से 100 ग्राम सीमेंट को 15 मिनट तक चालते हैं तो चालनी के ऊपर यानी सिव के ऊपर 10% से ज़्यादा इम्प्योरिटीज़ नहीं रुकना चाहिए, या जो सीमेंट है आपका वो 10% से ज़्यादा रिटेन्ड नहीं होना चाहिए, चालनी के ऊपर 10% से ज़्यादा रुकना नहीं चाहिए। यानी हम कह सकते हैं जो इसके ऊपर रिटेन्ड करेगा या जो इम्प्योरिटीज़ जितना भी होगा, जितने भी बड़े पार्टिकल्स होंगे वो सब क्या होगा, चालनी के ऊपर से रुक जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि इसमें जो रिटेन्ड होता है वो हमेशा 10% से कम होनी चाहिए, 10% से कम रुकना चाहिए। ये जो इम्प्योरिटीज़ है कितना होना चाहिए, 10% से कम होना चाहिए। तो हम कह सकते हैं कि हमारा सीमेंट की जो फाइननेस है वो बिल्कुल अच्छी है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ था। दूसरी बात यह है कि आप 90 माइक्रोन के सिव के अलावा आप 200 माइक्रोन के सिव से भी चाल सकते हैं। अगर आप सिव की साइज, अगर आप सिव की साइज 200 माइक्रोन का लेते हैं, ठीक है, और सीमेंट आपका 100 ग्राम ही रहेगा, सीमेंट आपका 100 ग्राम ही रहेगा, और इसको 5 मिनट तक चालते हैं, 5 मिनट तक, 15 मिनट तक नहीं, 5 मिनट तक। अगर 200 माइक्रोन के चालनी से 100 ग्राम के सीमेंट को 5 मिनट तक अगर उसे चालते हैं, तब इसके ऊपर जो रिटेंड होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, चालनी के ऊपर 1% से ज़्यादा रिटेन नहीं होना चाहिए, 1% से कम होना चाहिए।
ठीक है, तो ये दो बातें बहुत इंपॉर्टेंट था, इन्हीं में से एग्जामों में कोई भी point पूछ सकता है, यहाँ से काफ़ी क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। अब हम बात करते हैं, ये तो हो गया सीव टेस्ट। दूसरा फाइननेस टेस्ट करने के लिए सरफेस एरिया टेस्टिंग करते हैं। Surface area, surface area test, सतही परीक्षण, सरफेस एरिया टेस्ट, ठीक है, सरफेस एरिया टेस्ट। मैंने आपसे पहले भी बताया कि सीमेंट जितना ज़्यादा महीन होगा उतना ही अच्छा माना जाता है। तो जितना ज़्यादा महीन होगा उसका सरफेस एरिया उतना ही ज़्यादा होगा। अगर एक ग्राम सीमेंट ले लिया जाए और उसका सरफेस एरिया निकाला जाए, ठीक है, अगर ओपीसी सीमेंट की हम बात करें, ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट की बात करें, तो एक ग्राम सीमेंट का जो सरफेस एरिया होना चाहिए कितना होना चाहिए, 2250 सेंटीमीटर स्क्वायर से कम नहीं होना चाहिए। एक ग्राम सीमेंट का जो सरफेस एरिया होता है कितना आना चाहिए, 2250 सेंटीमीटर स्क्वायर। अगर यहीं पर रैपिड हार्डनिंग सीमेंट की बात करें, रैपिड हार्डनिंग सीमेंट, ये था ओपीसी सीमेंट, ये है रैपिड हार्डनिंग सीमेंट, तो एक ग्राम सीमेंट का जो सरफेस एरिया होता है 3250 सेंटीमीटर स्क्वायर से कम नहीं होना चाहिए। तो ये बातें दो बातें थी जो कि आपको ध्यान में रखना है। तो फाइननेस टेस्ट करने के लिए सीव टेस्ट करते हैं और सरफेस एरिया टेस्ट करते हैं। सीव टेस्ट में ये है कि 90 माइक्रोन के चालनी से अगर हम 100 ग्राम सीमेंट को 15 मिनट तक छानें तो 10% से ज़्यादा उसमें अशुद्धियाँ नहीं होना चाहिए या चालनी के ऊपर 10% से ज़्यादा नहीं रुकना चाहिए। अगर 200 माइक्रोन की चालनी से आप 100 ग्राम सीमेंट को 5 मिनट तक चालते हैं तो 1% से ज़्यादा चालनी के ऊपर नहीं रुकना चाहिए, बाकी पूरा पास हो जाना चाहिए। सरफेस एरिया टेस्टिंग में यह है कि अगर 1 ग्राम सीमेंट को ले लें तो बत्तीस बाईस सौ पचास सेंटीमीटर स्क्वायर से कम एरिया नहीं आना चाहिए ओपीसी सीमेंट के लिए, और रैपिड हार्डनिंग सीमेंट के लिए 3250 सेंटीमीटर स्क्वायर से कम नहीं होना चाहिए। अब हम बात करते हैं दूसरे टेस्ट की, जिसका नाम है normal and standard consistency of cement. Very most important testing for cement, क्योंकि बिना कंसिस्टेंसी टेस्ट किए हम initialsettingtime नहीं चेक कर सकते हैं, ना ही साउंडनेस की टेस्टिंग कर सकते हैं, ना ही finalsettingtime की टेस्टिंग कर सकते हैं। तो this testing is very important for cement normal और standard consistency of cement. Second testing की तरफ हम चलते हैं, नॉर्मल और standard consistency of cement.
ठीक है, इसको हिंदी में बोलते हैं सघनता परीक्षण। इसको समझिए कैसे करते हैं। नॉर्मल कंसिस्टेंसी या स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी टेस्ट के लिए हम विकाट अपरेटस का यूज करते हैं। कई बार एग्जामों में देखिए पूछ लिया जाता है कि किस अपरेटस का यूज किया जाता है, तो इसके लिए जो अपरेटस यूज करेंगे उसका नाम क्या है, विकाट। विकाट अपरेटस का यूज करते हैं कंसिस्टेंसी टेस्ट के लिए। ठीक है, तो ये याद रखेंगे आप कौन सा अपरेटस यूज करते हैं, विकाट अपरेटस यूज किया जाता है। ठीक है, चलिए अब इसका स्टेप बाय स्टेप देखते हैं। सबसे पहले ये देखते हैं कंसिस्टेंसी होता क्या है। What is consistency of cement. ये कंसिस्टेंसी क्या है? कंसिस्टेंसी का मतलब होता है सघनता। सघनता का मतलब क्या होता है? सीमेंट में पानी की वह मात्रा, सीमेंट में पानी की वह मात्रा कि अगर हम उस पानी की मात्रा को से सीमेंट का पेस्ट बनाया जाए तो सीमेंट का जो पेस्ट है विकाट अपरेटस के मोल्ड में रखें और 10 एम एम डाया का जो नीडल यूज किया जाता है अगर उसको उस सैंपल में हम डालें तो बॉटम से 5 से 7 एम एम के ऊपर रुक जाना चाहिए, या टॉप लेवल से देखा जाए मोल्ड के टॉप लेवल से 35 से सैंतीस एम एम, सॉरी तैंतीस से लेके 35 एम एम तक के ऊपर ही रुक जाना चाहिए। वह कहलाता है कंसिस्टेंसी ऑफ सीमेंट। ये हमें ये बताता है कि सीमेंट में पानी की मात्रा सफिशियंट है कि नहीं, यानी जितना हमें हाइड्रेशन के लिए पानी चाहिए होता है। देखिए अगर सीमेंट में हम ज़्यादा पानी मिला देते हैं तो इससे स्ट्रेंथ कम हो जाता है, और सीमेंट में पानी कम मिलाते हैं तो पूरी तरह से हाइड्रेशन नहीं हो पाता। जब पूरी तरह से हाइड्रेशन नहीं हो पाता है तो सीमेंट के जितने कंपाउंड होते हैं, केमिकल कंपाउंड होते हैं, वो अपना अपना स्ट्रेंथ नहीं दे पाते हैं। ठीक है, इसलिए सीमेंट में उतना तो पानी मिलाना चाहिए जिससे वो पूरी तरह से हाइड्रेशन हो सके। जब पूरा हाइड्रेशन होगा तभी केमिकल जितने भी कंपाउंड हैं वो आपस में रिएक्शन करके स्ट्रेंथ को गेन करते हैं। इसलिए और ज़्यादा भी पानी अगर मिला देंगे तो क्या होगा, उसकी स्ट्रेंथ कम हो जाती है सीमेंट की। तो कंसिस्टेंसी फिर से समझिए क्या होता है। यह सीमेंट में पानी की वह मात्रा कि अगर सीमेंट पेस्ट को विकाट अपरेटस के मोल्ड में डाला जाए और 10 एम एम का नीडल उसके अंदर डाला जाए तो वो बॉटम से पाँच से सात एम एम के ऊपर रहना चाहिए, वो कहलाता है कंसिस्टेंसी ऑफ सीमेंट। ठीक है, कैसे टेस्ट करते हैं इसका देखिए। सबसे पहली बात तो ये है कि विकाट अपरेटस का यूज किया जाता है। ठीक है, विकाट अपरेटस। इस विकाट अपरेटस में एक कोन के शेप का मोल्ड होता है, कोन के शेप का एक मोल्ड होता है, ठीक है, जिसमें सीमेंट को रखा जाता है, भरा जाता है। ठीक है, इसका जो अपर डाया होता है वो 80 मिलीमीटर होता है और इसकी जो हाइट होती है वो 40 मिलीमीटर होता है। ये भी आपको मालूम होना चाहिए कि विकाट अपरेटस में जो मोल्ड होता है जिसमें हम सीमेंट को भरते हैं, सीमेंट पेस्ट को, इसका डाया 80 मिलीमीटर होता है और इसकी हाइट 40 मिलीमीटर होती है। यह कोन के शेप का होता है। ठीक है, उसके बाद हम क्या काम करेंगे, इसमें एक प्लंजर यूज किया जाता है। जो प्लंजर इसके अंदर जाता है, जो निडल होता है वो इस प्रकार से बना हुआ होता है। जो आपका विकाट अपरेटस है उसमें ये वाला प्लंजर हम यूज करते हैं, ठीक है, और ये मोल्ड यूज करते हैं। ठीक है, इस विकाट अपरेटस में ये मोल्ड यूज करेंगे जिसकी साइज 80 मिलीमीटर और 40 मिलीमीटर हाइट रहेगा इसका, और इसका प्लंजर यूज करेंगे। प्लंजर की जो यहाँ से डेप्थ होता है, ये भी एग्जामों में पूछा जाता है कि इसका डाया कितना लेते हैं, इसकी हाइट कितना लेते हैं, इसका लेंथ कितना होता है। तो ये 10 मिलीमीटर का डाया होता है और 50 मिलीमीटर इसकी हाइट होती है इस प्लंजर की। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। और इसका जो वेट होता है प्लंजर का वेट वो होता है 300 ग्राम। कई बार यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है कि प्लंजर की जो वेट होता है कितना होता है, 300 ग्राम होता है। इस प्लंजर की हाइट कितनी होती है, ये 50 मिलीमीटर। ये जो होता है ये तो विकाट अपरेटस के अंदर चला जाता है, वो सेट कस देते हैं उसको डाल के उसमें। और इसकी डाया कितने का यूज करते हैं, 10 मिलीमीटर डाया का यूज करते हैं। ठीक है, और यहाँ पर जो सीमेंट लेंगे ना वो सैंपल के रूप में कितना लेते हैं, 400 ग्राम। 400 ग्राम को हम सीमेंट लेंगे, 400 ग्राम सीमेंट लेंगे। अब इसमें हम पानी की मात्रा मिलाएंगे। पहली बार तो हम टेस्टिंग के लिए कुछ न कुछ अमाउंट हम पानी का मिलाते हैं, वैसे 25% पानी पहली बार हम मिलाते हैं। ठीक है, कई बार टेस्टिंग करते रहते हैं। तो पहली बार क्या करेंगे, वाटर हम कितना ले लेंगे, 25% ले लेंगे। 25% मान लीजिए आपने पानी इसमें डाल दिया 400 ग्राम में, पेस्ट बनाया। पेस्ट बना के क्या करते हैं, इसके इसमें इस मोल्ड में डालते हैं। उसके बाद ये प्लंजर इसमें हम डालते हैं। ये प्लंजर जो है विकाट अपरेटस में सेट करके तब डालते हैं। तो जब हम इसको डालते हैं ना, तो यहाँ बॉटम से अगर हम मेजरमेंट करें तो यहाँ से पाँच एम एम से लेके सात एम एम के ऊपर ही होना चाहिए। जब नीचे से मेजरमेंट करते हैं, यानी कि देखिए जब ये इसमें पानी की मात्रा बहुत ज़्यादा रहेगा सीमेंट में तो ये प्लंजर जो होगा ये पूरा चला जाएगा उसमें, ठीक है। और अगर पानी की मात्रा बहुत कम कर देंगे तो ये प्लंजर हो सकता है ऊपर ही रुक जाए या बीच में रुक जाए। तो हमें क्या करना है, हमें पानी की वह मात्रा इसमें सीमेंट के पेस्ट में डालना है कि जिससे ये जो प्लंजर है इस मोल्ड में अगर हम डालें तो बॉटम से पाँच से सात एम एम के ऊपर ही रुक जाए। ये जो प्लंजर डालेंगे तो यहीं पे जाके कहीं रुक जाना चाहिए, ठीक है। या अगर ऊपर से हम मेजरमेंट करेंगे तो कितना होना चाहिए, पैंतीस एम एम से लेके तैंतीस एम एम तक, ठीक है। ऊपर से मेजरमेंट करेंगे तो नीडल कितना जाना चाहिए इसके अंदर, तैंतीस एम एम से लेके पैंतीस मिलीमीटर तक ऊपर से अंदर तक इसमें जाना चाहिए। वही जो पानी के, जब पानी की वह मात्रा कि हमारा ये प्लंजर है ऊपर से तैंतीस से पैंतीस एम एम तक ही अंदर जाना चाहिए, ठीक है, या तो तैंतीस या तो पैंतीस के बीच में होना चाहिए, तैंतीस से कम नहीं होना चाहिए और पैंतीस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तैंतीस से कम नहीं होना चाहिए, पैंतीस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, उसी के बीच में ही यह प्लंजर रुक जाना चाहिए। वही अमाउंट कहलाता है कंसिस्टेंसी ऑफ सीमेंट। अगर आपने पहली बार 25% डाल के चेक किया, फिर 26, फिर 27, 28, 29, 30, 31, 32 ऐसे पानी बढ़ाते हुए चले जाएंगे तो एक समय आएगा कि हमें एक एक्चुअल में परसेंटेज मिल जाएगा। ये स्टैंडर्ड परसेंटेज जो आता है ना वो कितना आता है, 30% आता है। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कई बार कि standard percentage of water for consistency कितना होता है, 30%। वैसे ये एवरेज आपका 32% से लेके 34% तक हो सकता है, ठीक है, 32 से लेके 34% तक आ जाता है, बट 30% क्या है इसका standard percent water percentage of for consistency, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ था। तो वैसे करते कैसे, मैं एक बार आपको बता दूं कि सबसे पहले 400 ग्राम सीमेंट आपने लिया, मान लीजिए आपने उसमें 30% ही, वैसे ये मान मान के चलिए कि 32 से 34% ही आता है, बट हम टेस्टिंग कई बार टेस्टिंग करते हैं ना उसका। तो मान लीजिए आपने पानी मिलाया इसमें, ठीक है, पानी मिलाया आपने, उसके बाद उसका पेस्ट बनाया। पेस्ट बनाने के बाद आप उसमें क्या करेंगे, इस मोल्ड में डालेंगे। मोल्ड में डालने के बाद ये प्लंजर जो होता है ऊपर से छोड़ देते हैं इसके ऊपर, तो ये जो है अंदर चली जाती है। अब जब चली जाएगी तो हम इसका मेज़रमेंट कर लेंगे। ऊपर वो इंडिकेटर लगा हुआ होता है, रीडिंग लिखा हुआ होता है, वहाँ से हमें पता चल जाता है कि कितना एम अंदर गया हुआ है। तो हम मेज़रमेंट कर लेंगे, ऊपर से देखेंगे 33 से 35 एम तक ही अगर जाता है तो हमारा ये कंसिस्टेंसी बिल्कुल सही है, पानी की मात्रा सही है, ठीक। अदरवाइज अमाउंट पानी का चेंज करके फिर हम दूसरी टेस्टिंग करेंगे, ठीक है। तो ये तो था आपका consistency test of cement, ठीक है। अब हम दूसरे टेस्टिंग की बात करते हैं।
दूसरे टेस्टिंग की बात करते हैं इनिशियल सेटिंग टाइम, यानी सेटिंग टाइम की हम बात करते हैं, ठीक है। मान लीजिए आपने यहाँ से कोई ना कोई परसेंटेज निकाला, वो परसेंटेज मान लो P है, इस P का हम आगे यूज करेंगे, ठीक है, इस P का हम आगे यूज करेंगे। जो कंसिस्टेंसी आपने निकाला हुआ है ना, उसी परसेंटेज का यूज आगे किया जाता है बाकी के टेस्टिंग में, ठीक है। थर्ड नंबर पे आता है सेटिंग टाइम, जमाव काल। देखिए जब सीमेंट में पानी मिलाते हैं ना, तो सीमेंट क्या होता है, सेट होने लगता है और हार्ड होने लगता है, ठीक है। जब सेट होगा और हार्ड होगा तभी वो स्ट्रेंथ को गेन कर पाता है। तो जैसे ही हम पानी सीमेंट में मिलाते हैं ना, तो क्या होता है, उसमें हाइड्रेशन होना स्टार्ट होता है। जब हाइड्रेशन होगा तो जितने भी केमिकल कंपाउंड हैं वो आपस में रिएक्शन करते हैं, तब सीमेंट सेट होना स्टार्ट होता है और हार्ड होना स्टार्ट होता है। तो हमें एक टाइम मालूम होना चाहिए कि इनिशियल सेटिंग टाइम इसका कितना है और फाइनल सेटिंग टाइम इसका कितना है, क्योंकि जब भी हम सीमेंट मोटार या सीमेंट कंक्रीट बनाते हैं तो हमें ये मालूम होना चाहिए कितने देर के बाद वो जमना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, कितने देर के बाद जमना स्टार्ट हो जाएगा। क्योंकि मान लीजिए सीमेंट कंक्रीट है, आपने बनाया, ऐसा भी हो सकता है कि जैसे ही आपने पानी डाला तुरंत जम जाए, और ऐसा भी हो सकता है कि आपने उसमें पानी डाल दिया और 10 घंटे तक जमा ही नहीं, स्टार्ट ही नहीं हुआ। तो हमें एक इनिशियल सेटिंग टाइम सीमेंट की मालूम होना चाहिए और फाइनल सेटिंग टाइम भी मालूम होना चाहिए। तो उसी की हम टेस्टिंग कर रहे हैं यहाँ पे। तो हम सबसे पहले बात करेंगे इनिशियल सेटिंग टाइम की। इनिशियल का मतलब होता है प्रारंभिक जमाव, प्रारंभिक जमाव काल, प्रारंभिक जमाव काल, इनिशियल सेटिंग टाइम। हमें यहाँ से ये पता चलेगा कितने देर के बाद सीमेंट जमना स्टार्ट होता है, कितने देर के बाद जमना स्टार्ट होता है। कैसे करते हैं test. Initial setting time check करने के लिए भी जो अपरेटस यूज किया जाता है वो किया जाता है विकाट अपरेटस। याद रखेंगे, विकाट अपरेटस का यूज किया जाता है। यहाँ पर जो हम सैंपल के लिए सीमेंट लेते हैं वो कितना लेते हैं, 400 ग्राम सीमेंट लेते हैं। 400 ग्राम सीमेंट ले लिए, ठीक है।
400 ग्राम सीमेंट हमें निकालना क्या है, इनिशियल, मतलब सीमेंट में पानी मिलाने के कितने देर बाद सीमेंट जमना स्टार्ट होता है, वह कहलाता है इनिशियल सेटिंग टाइम। फिर से समझिए, सीमेंट में पानी मिलाने के कितने देर बाद जमना स्टार्ट होता है, सेटिंग होना स्टार्ट होता है, वह कहलाता है इनिशियल सेटिंग टाइम। कैसे टेस्ट करते हैं वो देखिए। इसके लिए विकाट अपरेटस का यूज किया जाता है। सीमेंट 400 ग्राम ले लेते हैं, इसमें जो वाटर मिलाते हैं वो कितना मिलाते हैं, वाटर परसेंटेज, वाटर परसेंटेज कितना मिलाते हैं, 0.75 पी, 0.75 पी इतना परसेंटेज हम क्या मिलाते हैं, वाटर मिलाते हैं। किसका, वेट ऑफ सीमेंट 400 ग्राम का। चलिए देखते हैं, मान लीजिए पी क्या है, कंसिस्टेंसी ऑफ सीमेंट है। मान लो आपने 30% निकाला हुआ है, 30%, मान लीजिए पी का वैल्यू क्या है, जहां पी क्या है, कंसिस्टेंसी, मान लीजिए 30% आया हुआ है, तो कैसे निकालेंगे, 0.75 इंटू तीस कर देंगे यहाँ पर, तो ये आपका हो जाएगा साढ़े बाईस परसेंट आ गया पानी। कितना आ गया, साढ़े बाईस परसेंट। वाटर कितना मिलाएंगे, साढ़े बाईस परसेंट मिलाएंगे। कित-, किसका साढ़े बाईस परसेंट, चार सौ ग्राम का, यानी 400 का साढ़े बाईस परसेंट हम निकालेंगे। यहाँ से जो आप सॉल्व करेंगे उतना ग्राम हम पानी मिलाएंगे इनिशियल सेटिंग टाइम चेक करने के लिए। ये जो परसेंटेज, जो वाटर परसेंटेज हमने निकाला कि जैसे मैंने आपको बोला कि साढ़े बाईस परसेंट पानी निकाल, तो किसका साढ़े बाईस परसेंट होता है, सीमेंट के वेट का, सीमेंट का जितना वेट है उसका, ठीक है। तभी मैंने आपको बोला कि कंसिस्टेंसी बहुत इंपॉर्टेंट है, बिना उसका तो हम इनिशियल टेस्टिंग भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उसी से हम वाटर परसेंटेज यहाँ पे निकालते हैं, ठीक है। तो कितना पानी मिलाते हैं, 0.75 इंटू पी, या ऐसे कह सकते हैं कंसिस्टेंसी का 75%। ये 75% है, बटे पचहत्तर बटे सौ था तो 100 को मैंने डिवाइड कर दिया तो 0.75 पे लिख दिया। ये 75% ऑफ कंसिस्टेंसी है। एग्जाम में ऐसे भी पूछ सकता है कि कितना परसेंटेज वाटर मिलाते हैं, तो 75% ऑफ कंसिस्टेंसी ऑफ सीमेंट। तो जो कंसिस्टेंसी है उसका 75% हम पानी मिलाते हैं इनिशियल सेटिंग टाइम चेक करने के लिए, ठीक है। तो उसके बाद पेस्ट हम बनाते हैं, ठीक है। पेस्ट बनाने के बाद क्या काम करते हैं, अब यहाँ पर हम प्लंजर यूज नहीं करते, यहाँ पर हम एक सुई निडल यूज करते हैं, स्क्वायर के क्रॉस सेक्शन में होता है और इसका साइज होता है एक मिलीमीटर बाई एक मिलीमीटर का। स्क्वायर के शेप में ये निडल होता है, वर्गाकार के शेप में होता है। एक मिलीमीटर इसका डाया कह सकते हैं, या एक मिलीमीटर बाई एक मिलीमीटर का यहाँ पे निडल यूज किया जाता है। एक एम एम डाया कह सकते हैं आप, एक एम एम डाया का हम निडल यहाँ यूज करें, यहाँ पर ये प्लंजर यूज नहीं करते हैं, ठीक है। तो देखिए सीमेंट में पानी मिलाने के बाद, सीमेंट में पानी मिलाने के बाद हम स्टॉप वॉच होता है चालू कर देते हैं और ये देखेंगे कि कितनी देर के बाद ये जो हमारा नीडल है इसको अगर हम इस सैंपल में डालते हैं, इस मोल्ड में डालते हैं, तो ये बॉटम से पाँच एम एम ऊपर तक रुक जाना चाहिए। अगर बॉटम से पाँच एम एम ऊपर रुक गया तो जितनी देर के बाद सीमेंट में पानी मिलाने के जितनी देर बाद एक एम एम की सुई इस मोल्ड में बॉटम से पाँच एम एम के ऊपर रुक जाए, वही टाइम कहलाता है इनिशियल सेटिंग टाइम। बात समझ में आई? तो इनिशियल सेटिंग टाइम अगर ओपीसी सीमेंट के लिए देखा जाए तो कितना होता है? ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट के लिए जो स्टैंडर्ड इनिशियल सेटिंग टाइम है वो होता है तीस मिनट। याद रखेंगे आप, initial setting time of OPC cement कितना होता है? तीस मिनट। यही अगर रैपिड हार्डनिंग सीमेंट की बात किया जाए तो कितना होता है? फाइव मिनट। कितना होता है? फाइव मिनट। तो अगर यहाँ से कोई क्वेश्चन पूछे जाएगा तो बस यही क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। इनिशियल सेटिंग टाइम यही पूछता है, कौन सा अपरेटस यूज करते हैं, विकाट अपरेटस, कितने ग्राम सीमेंट लेते हैं, चार सौ ग्राम सीमेंट लेते हैं। यहाँ पर निडल कितने एम एम डाया का यूज करते हैं, दस एम एम डाया का यूज करते हैं, बॉटम से सॉरी एक एम एम डाया का यूज करते हैं निडल वहाँ पर, ठीक है। बॉटम से कितना ऊपर रुकना चाहिए, पाँच एम एम के ऊपर रुकना चाहिए। ओपीसी सीमेंट के लिए कितना होता है, तीस मिनट होता है। रैपिड हार्डनिंग सीमेंट के लिए कितना होता है, पाँच मिनट होता है, ठीक है। सॉरी क्विक सेटिंग सीमेंट के लिए ये क्या मिस्टेक हुआ, क्विक सेटिंग सीमेंट जो जल्दी से जम जाता है, quick setting cement, sorry quick setting cement, ठीक है। क्विक सेटिंग सीमेंट के लिए कितना होता है, ये पाँच मिनट होता है। अब हम बात करते हैं फाइनल सेटिंग टाइम की, क्विक सेटिंग सीमेंट, ठीक है। अब फाइनल सेटिंग टाइम की अगर हम बात करते हैं तो फाइनल सेटिंग टाइम क्या होता है, सीमेंट में पानी मिलाने के कितनी देर बाद वो जमना बंद हो जाता है? सीमेंट में पानी मिलाने के कितनी देर बाद वो जमना बंद हो जाता है, यानी पूरी तरह से वो हार्ड हो जाता है। ठीक है, तो इसको कैसे टेस्टिंग करते हैं? इसको टेस्टिंग करने के लिए यही विकाट अपरेटस ही यूज किया जाता है, यही सीमेंट होता है, 400 ग्राम यूज करते हैं, पानी की मात्रा वही मिलाते हैं, सेम सैंपल होता है। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, ये जो निडल है ना उसको चेंज कर देते हैं। एक एम एम की निडल का सुई लगा हुआ होता है, बट इसके साथ में कॉलर लगा हुआ होता है। ठीक है, इसके साथ में क्या लगा हुआ होता है, कॉलर लगा हुआ होता है। ये कॉलर है आपका, कॉलर का जो साइज है 5 मिलीमीटर है और नीडल आपका एक एम एम डाया का है। ठीक है, अब हम इसको नहीं यूज करेंगे। देखिए ये कंसिस्टेंसी के लिए यूज किया गया था, ये इनिशियल सेटिंग टाइम के लिए यूज किया गया और ये आपका फाइनल सेटिंग टाइम के लिए यूज किया गया। ठीक है, तो सीमेंट में पानी मिलाने के जितनी देर बाद, जितना देर बाद यह निडल जब इस सैंपल पे हम जो पेस्ट है सीमेंट का उसके ऊपर जब छोड़ देंगे हम, तो यह जो एक एम एम का सुई है ये तो निशान बना देना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो कॉलर बना हुआ है यह निशान उस पर पेस्ट पे न लगाए। ठीक है, अगर सीमेंट पेस्ट पे हम इस कॉलर के साथ वाली जो एक एम एम की सुई अगर उस सैंपल पे छोड़ें तो एक एम एम का तो निशान लगा देगा, लेकिन जो पाँच एम एम का कॉलर लगा हुआ है उसके साथ में वो निशान नहीं लगाना चाहिए। तो वही टाइम कहलाता है फाइनल सेटिंग टाइम, जो कि ओपीसी सीमेंट के लिए होता है 10 घंटे। ठीक है, और क्विक सेटिंग सीमेंट के लिए, क्विक सेटिंग सीमेंट के लिए ये होता है 30 मिनट। ठीक है, तो ये बात आप याद रखेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने अभी आपको बताया, ये बात आप ध्यान में रखेंगे। ठीक है, तो ये था आपका इनिशियल सेटिंग टाइम भी हो गया, क्विक सेटिंग टाइम भी हो गया। ठीक है, अब हम बात करते हैं सेटिंग टाइम भी टेस्टिंग हो गया। अब साउंडनेस टेस्ट को समझ लीजिए। साउंडनेस टेस्टिंग, साउंडनेस निर्दोषिता परीक्षण बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी क्वेश्चन काफ़ी पूछे जाते हैं। साउंडनेस, साउंडनेस क्या होता है, इस टेस्टिंग से हम क्या पता करते हैं? इस टेस्टिंग से हम ये पता करते हैं कि सीमेंट में लाइम और मैग्नीशिया की मात्रा तो नहीं है, यानी हम इसमें मैग्नीशिया और लाइम के मात्रा का पता लगाते हैं कि यहाँ पर फ्री लाइम एंड मैग्नीशिया कितना है। ठीक है, इसके लिए कैसे टेस्टिंग करते हैं? इसके लिए जो अपरेटस यूज किया जाता है ली चैटलियर, बहुत एग्जाम में पूछा गया है, ली चैटलियर अपरेटस का यूज किया जाता है, ली चैटलियर अपरेटस का यूज किया जाता है, ध्यान रखेंगे आप। ली चैटलियर अपरेटस कैसा होता है उसका डायग्राम आप देख लीजिए। 30 मिलीमीटर साइज का एक सिलेंडर होता है, छोटा सा, 30 मिलीमीटर सिलेंडर के शेप में होता है, 30 मिलीमीटर। अगर उसके हम एलिवेशन की बात करें, ठीक है, या प्लान चलो बना देता हूँ मैं, प्लान बना देता हूँ, तो 30 मिलीमीटर साइज का एक सिलेंडर होता है जिस पर एक हैंडल भी लगा हुआ होता है और यहाँ बीच में 5 एम एम की झिल्ली कटी हुई होती है, 5 एम एम का, यहाँ 5 मिलीमीटर की गैप होती है। इसको पकड़ने के लिए एक ऐसे रॉड लगा हुआ होता है, ठीक है। ये डाया आपका 30 मिलीमीटर है और यहाँ सेंटर से इसकी टोटल लेंथ होती है 165 मिलीमीटर। ये भी एग्जामों में पूछा जाता है, ठीक है। तो हम करते क्या है कि एक सीमेंट पेस्ट बनाते हैं और इस सिलेंडर में भरते हैं। तो सीमेंट पेस्ट कैसे बनाते हैं, इसके लिए जो सीमेंट की मात्रा लेके चलते हैं 100 ग्राम सीमेंट लेके चलते हैं, 100 ग्राम सीमेंट लेके चलते हैं। ध्यान देना, सैंपल के लिए कितना सीमेंट लेंगे, 100 ग्राम सीमेंट का यूज किया जाता है, ठीक है। बाकी में 400 ग्राम हम सीमेंट लिए थे। और यहाँ पे वाटर कितना मिलाएंगे, वाटर परसेंटेज कितना मिलाएंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो ये 78% ऑफ कंसिस्टेंसी या 0.78 पी, पानी मिलाते हैं। P क्या है? कंसिस्टेंसी ऑफ सीमेंट है ये। P क्या है? कंसिस्टेंसी ऑफ सीमेंट है, ठीक है। इसको मिलाएंगे, मिलाने के बाद इस सिलेंडर, ये जो सिलेंडर है ना, इसमें ऊपर नीचे से ओपन होता है ये, तो नीचे भी एक ग्लास का पेन लगा देते हैं नीचे तरफ से, और इसमें सैंपल को भर देते हैं और ऊपर से ग्लास पेन को लगा के बंद कर देते हैं। फिर पानी में 24 घंटे के लिए हम डाल देते हैं। 24 घंटे के बाद डालने के बाद उसको हम निकालते हैं। 24 घंटे के बाद हम उसको क्या करते हैं, बाहर निकालते हैं। बाहर निकालने के बाद क्या काम करेंगे कि इसको जो है फिर आधे घंटे तक पानी में उबालते हैं, धीरे धीरे टेम्परेचर को बढ़ाते हैं। उबालने के बाद हम देखते हैं कि यहाँ पे जो ये झिल्ली कटी हुई है ये पहले 5 एम एम था, ठीक है। जब 24 घंटे बाद हमने पानी में निकाला तो यहाँ का डाया हम मेज़रमेंट कर लेंगे, ठीक है। यहाँ से भी मेजरमेंट कर सकते हैं आप और यहाँ से भी कर सकते हैं, दोनों बात एक ही है, ठीक है। और फिर जब आ, आप 3 से 4 घंटे जब इसको आधे घंटे उबाल लेंगे, उबालने के बाद फिर इसका जो है डिस्टेंस मेजरमेंट कर लेंगे। तो मान लो पहले आपका डी वन आया था, दूसरी बार डी टू आ गया, तो दोनों को हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे। तो यह डिफरेंट 10 मिलीमीटर से ज़्यादा नहीं आना चाहिए। ये जो D one minus D two की मैं बात कर रहा हूँ आपसे, 10 मिलीमीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इससे कम अगर है तो ठीक है, अगर इससे ज़्यादा है तो ठीक नहीं। इसका मतलब उसमें लाइम और मैग्नीशिया, फ्री लाइम और मैग्नीशिया की अमाउंट ज़्यादा है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टेस्टिंग था, तो आप समझ गए होंगे। मेन जो पूछा जाता है वो यही पूछा जाता है कि इसमें अपरेटस कौन सा यूज करते हैं, ली चैटलियर यूज करते हैं, कितने ग्राम सीमेंट लेते हैं, 100 ग्राम यूज करते हैं, कितना पानी मिलाते हैं, 0.78 पी या 78% ऑफ कंसिस्टेंसी। इसमें एक्सपेंशन कितना होता है, ये जो फैलाव होता है या जो बढ़ता है कितना बढ़ता है, इसमें प्रसार कितना होता है, 10 मिलीमीटर, 10 मिलीमीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगले टेस्ट की बात करते हैं, compressive strength test and tensile strength test. बहुत इंपॉर्टेंट टेस्टिंग है ये, इसको समझ लीजिए, यहाँ से भी एग्जाम में क्वेश्चन बहुत बनता है। Compressive strength of cement and tensile strength of cement, very most important ये टेस्ट है आपका। Compressive strength संपीड़न सामर्थ्य, सीमेंट की संपीड़न सामर्थ्य परीक्षण, compressive strength test of cement. ठीक है, इसके लिए हम सीमेंट और सैंड दोनों लेते हैं। सीमेंट और सैंड का मोटार बनाते हैं, मसाला बनाते हैं। सीमेंट और सैंड लेते हैं, दोनों ही वन रेशियो थ्री में लिया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें पूछा गया एग्जाम में ये कि सीमेंट और सैंड का रेशियो कितना लेके चलते हैं। तो सीमेंट और सैंड का जो रेशियो लेते हैं वो एक रेशियो तीन लेके लेते हैं। ठीक है, मसाला बनाएंगे। मसाला बनाने के बाद यहाँ पर हम बनाते हैं क्यूब, और उस क्यूब का साइज है seven point zero six centimetre. Seven point zero six centimetre size का हम बनाते हैं इसमें क्यूब। इस क्यूब को बनाने के बाद, अब इस क्यूब को बनाने के लिए यहाँ पर जो वाटर मिलाते हैं वो कितना परसेंटेज मिलाते हैं वो देखिए आप, वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि वाटर परसेंटेज कितना मिलाया जाता है इस सीमेंट मसाले को बनाने के लिए। तो वाटर आपका आएगा, कितना मिलाते हैं, P upon four plus three point five into weight of cement plus sand. ठीक है, यहां से आप क्या निकालेंगे, वाटर निकालेंगे। ठीक है, P by four plus three point five into weight of cement plus sand, यहां से हम वाटर की मात्रा निकाल लेंगे। बात समझ में आई कि नहीं? वाटर निकालने के बाद हम क्या करेंगे, वो सैंपल बनाएंगे, यानी ये क्यूब क्यूब बना लेंगे। ठीक है, और क्यूब बनाने के बाद कम से कम छः क्यूब बनाते हैं, छः क्यूब बनाते हैं, उसको पानी में डाल देते हैं। पानी में डालने के बाद हम तीन दिन के बाद स्ट्रेंथ निकालते हैं और सात दिन के बाद स्ट्रेंथ निकालते हैं और देखते हैं कितना वैल्यू आता है। ठीक है, अब मैं जो बताने वाला हूँ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ से क्वेश्चन पूछता है। अगर ओपीसी सीमेंट की बात किया जाए ओपीसी सीमेंट की कंप्रेसिव स्ट्रेंथ की बात किया जाए तो अगर आफ्टर थ्री डेज, अगर तीन दिन का स्ट्रेंथ आप निकालते हैं, थ्री डेज का स्ट्रेंथ निकालते हैं तो कितना आना चाहिए, और सात दिन बाद स्ट्रेंथ निकालते हैं तो कितना आना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। 160 किलोग्राम, 160 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर आना चाहिए तीन दिन में, और सात दिन में आना चाहिए 220 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर। 160 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर और सात दिन में अगर स्ट्रेंथ निकालें तो 220 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर इसका कंप्रेसिव स्ट्रेंथ आनी चाहिए। ठीक है, यहीं पर अगर रैपिड हार्डनिंग सीमेंट की बात किया जाए तो इसका स्ट्रेंथ जब हम निकालते हैं तो एक दिन का निकालते हैं, ठीक है, एक दिन का निकालते हैं। 115 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर आना चाहिए और फिर तीन दिन बाद निकालते हैं। ठीक है, यहाँ पर रैपिड हार्डनिंग सीमेंट के लिए क्या है, एक दिन और तीन दिन के बाद निकालते हैं तो 115 और 210 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर आना चाहिए। ये वैल्यू बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे आप याद रखेंगे हमेशा। ठीक है, क्यूब जैसा क्यूब कंक्रीट के लिए आप टेस्टिंग करते हैं बिल्कुल वैसे वैसे ही होगा। आपने जैसे क्यूब बना लिया, क्यूब बनाने के बाद 24 घंटे तक आपने पानी में डाला, उसके बाद उसको निकाला, कंप्रेसिव स्ट्रेंथ टेस्टिंग मशीन में लेके जाएंगे आप, वहाँ पर रखेंगे और वहाँ पर जो है वेट लगाएंगे। ठीक है, जब उस पर लोड लगाएंगे तो क्या होगा, एक किसी न किसी रीडिंग पे क्या होगा, वो जाके टूटेगा। तो जो जब टूट जाएगा तो वही रीडिंग लिख लेते हैं। तो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ निकालने का फॉर्मूला यूज कर लेते हैं ना। कंप्रेसिव स्ट्रेंथ बराबर क्या होता है, ब्रेकिंग लोड, जिस लोड पे टूट रहा है वो ब्रेकिंग लोड अपान में इस क्यूब का एरिया, एरिया ऑफ क्यूब, इसी से तो निकालते हैं। ठीक है, एक चीज़ और यहाँ पे पूछा जाता है कि जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ टेस्टिंग मशीन है, सीमेंट की कंप्रेसिव स्ट्रेंथ निकालने के लिए किस रेट से लोड लगाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, किस रेट से लोड लगाते हैं। तो 350 याद रखेंगे, जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ टेस्टिंग का मशीन का रेट है 350 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर पर मिनट के रेट से लगाते हैं। इसे आप लोग नोट डाउन कर लेंगे। 350 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर पर मिनट के रेट से वहाँ पर हम जो यूटीएम आपका जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ टेस्टिंग मशीन है उस पर इसी रेट से लोड को लगाते हैं। ठीक है, <coughs> अब सेकंड बात करते हैं टेंसाइल स्ट्रेंथ टेस्टिंग की।
टेंसाइल स्ट्रेंथ की बात करते हैं तो टेंसाइल स्ट्रेंथ के लिए भी हम सीमेंट और सैंड का जो रेशियो लेके चलते हैं, सीमेंट और सैंड का जो रेशियो लेके चलते हैं वन रेशियो थ्री में लेके चलते हैं। यहाँ पर जो वाटर का अमाउंट लगा निकालते हैं वो उसका फॉर्मूला थोड़ा सा बदल जाता है। क्या होता है, water zero point two P plus two point five, zero point two P plus two point five into weight of cement into weight of into weight of cement plus sand, या ये weight of cement plus sand हटा सकते हैं, तब ये परसेंटेज में आ जाएगा, वाटर का परसेंटेज आएगा, और जो सीमेंट और सैंड का टोटल आप वेट कर लीजिए, फिर उसी का वो परसेंटेज निकाल लीजिए। ठीक है, मतलब उतना परसेंटेज पानी मिलाया जाएगा। तो यहाँ से हम सैंपल बना लेंगे। फिर क्या करते हैं, एक विशेष प्रकार का ब्रिकेट बनाते हैं। यहाँ पर विशेष प्रकार का एक हम ब्रिकेट बनाते हैं और उस ब्रिकेट को लेके जाते हैं टेंसाइल स्ट्रेंथ टेस्टिंग मशीन में चेक करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो हम टेंसाइल स्ट्रेंथ निकालते हैं, अगर ओपीसी सीमेंट की बात किया जाए तो तीन दिन में और सात दिन में कितना होना चाहिए। ओपीसी सीमेंट की बात किया जाए तो तीन दिन में 20 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर होना चाहिए और सात दिन में 25 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर होना चाहिए। यानी 20 kilogram per centimetre square and seven days में 25 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर होना चाहिए। अगर यहीं पर हम रैपिड हार्डनिंग सीमेंट की बात करें, रैपिड हार्डनिंग सीमेंट की बात करें तो एक दिन में टेंसाइल स्ट्रेंथ निकालते हैं और तीन दिन में निकालते हैं। तो एक दिन में 15 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर होनी चाहिए और तीन दिन में 30 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर स्ट्रेंथ आनी चाहिए। ठीक है, तो ये छह प्रकार के टेस्टिंग है। यहाँ से बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। तो मैं समझता हूँ कि आपको सारी चीज़ें बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। यदि कोई कन्फ्यूजन, कोई डाउट है, आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, उसका रिप्लाई आपको मिलेगा। फिर मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप लोगों ने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि जेई का जितने भी सब्जेक्ट हैं उन सभी सब्जेक्ट को मैं कवर करने वाला हूँ। तो अभी स्टार्ट किया हूँ Concrete technology से ही, ठीक है। तो पहला सब्जेक्ट अभी चल रहा है सीटी Concrete technology. तो फिर मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, और अभी इसी सीमेंट के बारे में और भी कुछ बताऊँगा अगले चैप्टर में।